दोस्तों, आज हम जानेंगे संपूर्ण वास्तु दोष निवारण यंत्र के बारे में। दोस्तों, वास्तु एक ऐसी चीज़ है जिसका पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों तरह का प्रभाव जो है वो हमारे जीवन में पड़ता है। अगर वास्तु का अच्छा प्रभाव पड़े लाइफ में तो सब कुछ अच्छा होना शुरू हो जाता है। फिर चाहे वो जॉब में, जॉब के मामले में हो, बिजनेस के मामले में हो, पर्सनल लाइफ में हो, सामाजिक जीवन में हो, धन पैसे से जुड़ा मामला हो या फिर कुछ और मामला हो, कुछ और कारण हो, हर एक चीज़ में, हर एक मामले में आप देखेंगे कि अगर आपका वास्तु जो है वो आपको शुभ प्रभाव, शुभ परिणाम दे रहा है, उसका शुभ प्रभाव आपके ऊपर पड़ रहा है, तो आप देखेंगे कि आपके जीवन में सब कुछ अच्छा हो रहा है, सब कुछ पॉजिटिव रिजल्ट आपको दे रहा है। आपको पॉजिटिव रिजल्ट जो है वो लाइफ में हर एक फील्ड में देखने को मिलेगा। पर अगर इसी वास्तु को हमारे जीवन में हम देखें कि ये हमें नेगेटिव इम्पैक्ट दे रहा है, इसका नेगेटिव इम्पैक्ट हमारे लाइफ में पड़ रहा है, तो फिर आप देखेंगे कि हर एक चीज़ में, हर एक फील्ड में, हर एक चीज़ में जो है आप जैसे कि फॉर एग्जांपल जॉब बिजनेस में हो प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, पर्सनल लाइफ में प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, सोशल लाइफ में प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, फाइनेंशियल लाइफ में प्रॉब्लम देखने को मिलेगा। हर तरह की परेशानी, स्ट्रेस, बाधा, निराशा, समस्या, यही सब आपको देखने को मिलेगा। और ये सब इसीलिए क्योंकि वास्तु का आपके जीवन में पॉजिटिव प्रभाव नहीं पड़ रहा है, बल्कि नेगेटिव प्रभाव पड़ रहा है। और ये वास्तु जो है ये आपके जीवन में नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों तरह के प्रभाव कब डालता है, तो देखिए, वास्तु एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसा jyotish, ऐसा साइंस माना जाता है जिसके दुष्प्रभाव से आपको अगर बचना है तो आपको इसके कुछ नियम होते हैं जो आपको जानने होते हैं। फॉर एग्जांपल, जैसे आप कई सारे वीडियोस देखेंगे जिसमें आपको जानने को मिलेगा कि पलंग को इस दिशा में नहीं रखना चाहिए, ड्रेसिंग टेबल को उस दिशा में नहीं रखना चाहिए, इस टेबल को इस दिशा में नहीं रखना चाहिए, भगवान को उस दिशा में नहीं रखना चाहिए। इस तरह के कई चीज़ें आपको बताई जाती हैं। वो सिर्फ इसीलिए बताई जाती हैं ताकि उनका नेगेटिव इम्पैक्ट आपके जीवन पे ना पड़े। तो अगर ये गलतियाँ कई बार जाने अनजाने गलतियाँ हम सभी से हो जाती हैं, हमें उतना पता नहीं होता, इतना हम नाप तोल के चलते नहीं हैं जीवन में, और इसीलिए कुछ गलतियाँ हमसे अनजाने में हो जाती हैं जिसका नेगेटिव वास्तु दोष बनकर वो हमारे लाइफ पे ही प्रभाव पड़ता है। तो हमें इन चीज़ों से अगर बचना है तो इसका वैसे तो कई सारे उपाय बताए जाते हैं jyotish में कि आपको ये उपाय करना चाहिए, वो उपाय करना चाहिए। मैंने खुद ने भी बहुत सारे उपाय आपको बताए हैं, लेकिन इस वीडियो में जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो ये है कि आप संपूर्ण वास्तु दोष निवारण यंत्र अगर अपने घर में लगा लेते हैं, रख लेते हैं, या फिर आप जहाँ जॉब करते हैं या फिर आप जो बिज़नेस करते हैं वहाँ पर ऑफिस वगैरह में, दुकान में, वहाँ पर भी आप अगर इसे रखते हैं, यानी कि घर और ऑफिस दोनों जगह, जॉब और बिज़नेस जो भी करते हैं वहाँ पर भी, घर पे भी आप अगर इस यंत्र को रखते हैं तो उस जगह से जुड़ा जो भी वास्तु दोष होगा वो आपके ऊपर प्रभाव नहीं डाल पाएगा, वो दूर होगा।
ये याद रखिए। तो इसको आपको अगर इससे आपको मतलब फ़ायदे उठाने हैं इस यंत्र के और आपको वास्तु दोष के जो नेगेटिव इम्पैक्ट हैं उससे बचना है, तो फिर आपको ये करना होगा कि ये जो संपूर्ण वास्तु दोष निवारण यंत्र है इसका आपको जो है इस्तेमाल करना शुरू कर देना होगा। इस यंत्र में दोस्तों तेरह तरह के यंत्र समाहित होते हैं। वास्तु दोष निवारण यंत्र, बगलामुखी यंत्र, गायत्री यंत्र, महामृत्युंजय यंत्र, महाकाल यंत्र, वास्तु महा यंत्र, केतु यंत्र, राहु यंत्र, शनि यंत्र, मंगल यंत्र, कुबेर यंत्र, श्री यंत्र, गणपति यंत्र, ये सभी तरह के यंत्र जो है इसमें समाहित होते हैं एक में ही। तो ये सभी यंत्रों का उपयोग क्या होता है कि हमारे लाइफ में संतुलन बनाए रखने का काम करता है। इनके शुभ प्रभाव जो है वो हमारे लाइफ में अधिक से अधिक आपको देखने को मिलेगी, खुशियाँ आप, आपके जीवन में बनी रहेगी, पॉजिटिव पॉजिटिव पॉजिटिविटी ही आपके जीवन में देखने को मिलेगी। इस तरह का शुभ ही शुभ आपको देखने को मिलता है। वास्तु यंत्र के साथ साथ आप वास्तु पुरुष माने जाने वाले ब्रह्मा विष्णु महेश की पूजा आपको करनी है। वास्तु यंत्र की पूजा तो करनी ही है, लेकिन साथ में ब्रह्मा विष्णु महेश जी की पूजा करनी है, साथ ही अन्य देवी देवता जो आपके घर में हैं उनकी भी पूजा करनी है। वास्तु पूजा से क्या होता है कि वातावरण में फैले नेगेटिव जो एनर्जी होते हैं ना वो ख़त्म हो जाते हैं, तो ये आपको ज़रूर करना चाहिए। वास्तु दोष निवारण यंत्र को घर में या ऑफिस में, जैसे मैंने कहा, आप इसे ज़रूर रखिए। अब किस दिशा पे रखिए ये बता देता हूँ, उत्तर हो या फिर पूर्व दिशा हो, इन दो दिशाओं में आप जो है इसे रख सकते हैं। फिर चाहे घर में हो या फिर ऑफिस वगैरह में हो, आप जहाँ भी रखें, वैसे दोनों जगह ही रखना अच्छा है आपके लिए। तो उत्तर या फिर पूर्व, इस दिशा में इसे रखना चाहिए, लगाना चाहिए। रोज़ सुबह नहा धोकर इस यंत्र को आपको पूजा करनी चाहिए। धूप जलाएं इस यंत्र के आगे, धूप जलाएं, दिया जलाएं, दो तीन ताज़े फूल चढ़ाएं, इस तरह के आपको रोज़ करना है। रोज़ाना नियमित तौर पर आपको कहने का मतलब है कि इस यंत्र की पूजा आपको करनी है और साथ ही अन्य देवी देवताओं की भी पूजा आपको करनी है। ये बहुत ही शक्तिशाली यंत्र माना जाता है दोस्तों। ये यंत्र जो है ये बहुत जल्दी आपको रिजल्ट दिखाता है। अगर अब तक आपके लाइफ में बहुत कुछ बुरा हो रहा है, फिर चाहे जॉब बिजनेस के मामले में हो, पर्सनल लाइफ में हो, प्रोफेशनल लाइफ में, फाइनेंशियल लाइफ में, किसी भी लाइफ में, तो ये आप करके देखिए, आप बहुत ही कम समय के अंदर आपको इसका रिजल्ट दिखना जो है वो शुरू हो जाता है। ये आपके जीवन से जो नेगेटिविटी है उसको दूर करके आपके जीवन में पॉजिटिविटी लानी शुरू कर देता है।